नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और वैकेंसीज से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ट्रेड अप्रेंटिस और दो अन्य पोस्ट के बारे में, जिसकी vacancy garden reach ship builders और इंजीनियर्स लिमिटेड में निकली है और ये vacancy Direct Recruitment के माध्यम से भरी जाएगी। तो जिन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है वो है ट्रेड अप्रेंटिस, graduate अप्रेंटिस और technician apprentice. इससे रिलेटेड अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन गिवन है, जिसको आप हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पे विजिट करके डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो कुछ इस तरह से है। तो दोस्तों, ये जो एप्लीकेशन निकली है ये गार्डन रीच शिप बिल्डर्स और इंजीनियर्स लिमिटेड में निकली है और ये एक पीएसयू है। साथ ही इसकी जो एप्लीकेशन की स्टार्टिंग डेट है वो है 16 जुलाई 2022, यानी कि 16 जुलाई 2022 से इसकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है और जो लास्ट डेट है वो है 5 अगस्त 2022, यानी कि आप 5 अगस्त 2022 तक इसके फॉर्म फिल कर सकते हैं। जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी निकली है वो है 249। एप्लीकेशन मोड जो है वो ऑनलाइन है, देख सकते हैं आप यहाँ पे इस तरह से वैकेंसी गिवन है और वो कौन सी ट्रेड के लिए वैकेंसी निकली है ये भी यहाँ गिवन है। तो ट्रेड अप्रेंटिस में टोटल 163 अप्रॉक्स वैकेंसी निकली है और वो कौन से ट्रेड में है उसकी जानकारी यहाँ गिवन है। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग जो है वो है 12 मंथ्स। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए वो एप्लीकेंट ने पास किया होना चाहिए all India trade test, national council for vocational training के द्वारा इशू किया गया हो और कैंडिडेट ने अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की होनी चाहिए। ट्रेड अप्रेंटिस के लिए टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसी निकली है वो टोटल 40 है अप्रॉक्स। साथ ही ड्यूरेशन ट्रेनिंग का है वो वो एज पर अप्रेंटिस एक्ट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए वो एप्लीकेंट जो है वो पास होना चाहिए टेंथ स्टैंडर्ड माध्यमिक और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन में रिकॉग्नाइज सेंट्रल और स्टेट बोर्ड से। उसी के साथ एज लिमिट गिवन है जो है 14 से 20 साल। graduate अप्रेंटिस के लिए जो नंबर ऑफ वैकेंसीज निकली है वो है टोटल 16 अप्रॉक्स। जो ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग है वो है 12 मंथ। एप्लीकेंट के पास डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग में। कैंडिडेट ने जिन्होंने डिग्री ली है इंजीनियरिंग में और टेक्नोलॉजी एग्जामिनेशन में कैलेंडर ईयर 2020, 2021 और 2022 में से वही एलिजिबल हैं। इसकी जो एज लिमिट है वो है 14 से 26 साल। technician apprentice के लिए जो नंबर ऑफ वैकेंसी निकली है वो है अप्रॉक्स 30। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग है 12। एसेंशियल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो कैंडिडेट के पास डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग में। एज रिलैक्सेशन की जानकारी यहाँ पे गिवन है तो आप देख सकते हैं। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 5 साल का एज रिलैक्सेशन है, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 3 साल का है और फिजिकली हैंडीकैप्ड और डिफरेंटली एबल कैंडिडेट्स के लिए 10 साल का है। एप्लीकेशन प्रोसीजर यहाँ पे गिवन है, तो जो एप्लीकेशन मोड है वो ऑनलाइन है। तो जो डिटेल एडवर्टीजमेंट और प्रोसीजर है एप्लीकेशन का वो करियर सेक्शन GRSE की जो वेबसाइट है W W W dot J R S E dot in उसके करियर सेक्शन पे आपको मिल जाएगा। सभी कैंडिडेट्स को ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, तो आप इस एप्लीकेशन प्रोसीजर को पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि आपको कैसे अप्लाई करना है। सिलेक्शन प्रोसेस भी यहाँ पे गिवन है और स्टाइपेंड गिवन है। ट्रेड अप्रेंटिस फ्रेशर का जो स्टाइपेंड है वो फर्स्ट ईयर का है 6000, सेकंड ईयर का है 6000। Trade apprentice ex I T I का जो स्टाइपेंड है पर मंथ वो है 7000 और 7700। graduate अप्रेंटिस का जो स्टाइपेंड है वो है फिफ्टीन थाउजेंड और उनकी प्लेसमेंट भी गिवन है। तो आप इस तरह से देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जनरल इंस्ट्रक्शंस गिवन है। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर गो थ्रू करें। यहाँ पे आपको सारी जानकारी इससे रिलेटेड मिल जाएगी। ये डिटेल नोटिफिकेशन है और यहाँ पे सारी डिटेल्स उससे रिलेटेड गिवन है। दोस्तों, मैंने आपको इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी। अगर आप चाहें तो इस इवेंट को शेयर कर सकते हैं शेयर बटन पर क्लिक करके, और इससे रिलेटेड अपडेट्स से बने रहने के लिए आप इस इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो या डिस्कशन स्टार्ट करना चाहते हो तो हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके डिस्कस बटन पे क्लिक करके हमारे प्लेटफॉर्म community dot exampathfinder dot com पे विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो या डिस्कशन स्टार्ट करना चाहते हो तो राइट रिप्लाई सेक्शन पे आके रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।